गुड इव्रीवन वेल्कम बैक टो आज चैनल मेरा नामान चुले चले देख लेते कल के लिए क्या प्रैस एक्षिन हो सकता है और मार्केट किस डिरेक्षिन में मूख कर सकता है सबसे पहले देख लेते हैं निफ्टी निफ्टी में आज एक गैप ओपनिंग देखने को मिला जहां पर यह ओल टाम हाई लवल के पास खुला था यहां पर खुल के एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला जहां पर जो एक गैप था उसको क्लोज करके एक सपोर्ट लेता हुआ उपर के साइड मूफ किया जहां पर आज के दिन निफ्टी ने एक नया ओल टाम हाई बनाया अगर हम निफ्टी का क्लोजिंग की बात करते हैं तो जो प्रीवेस एटी एच लवल था उसी लवल पर आके एक सपोर्ट लिया है अगर हम निफ्टी का वाई देखते हैं तो निफ्टी के वाई में जो ट्वेंटी टू वन हंडड लवल है यहां पर कॉल जयदा है अगर हम डाउन साइड देखते हैं तो पुट रेटिंग काफी जयदा श्रॉंग है 22,000 लवल पर यह एक मेजर सपोर्ट लवल की तरह काम करेगा इन दे कमें ट्रेडिंग सेशन अभी जो 22,100 जहां पर निफ्टी क्लोज किया है यह अभी भी इंडिसिसिव की तरह काम करेगा और जो नीचे के साइड क्लोजिंग का लो है यह लवल एक सपोर्ट की तरह काम करेगा यह पूरा रेंज एक वालेटाल रेंज होगा एक नो ट्रेडिंग जोन की तरह ट्रीट करेंगे अगर निफ्टी फ्लैट कुलता है और उपर के डिरेक्शन में केक्शन अगर दी अगर निफ्टी के रेंगर इख में disciplines ना के बना सकता है अगर दा साटा चिंग नेizers काम करेगा अगर इसका बेक डाउन होता होता है तो यहां पे गाप सपोर्ट भी है 21,900 के पास अगर इसको भी fail करता है तो directly 800 level हर 100.6 एक-एक support की तरह काम करेगा अगर हम bank nifty की तरफ देखते हैं तो bank nifty में भी एक सुबह के time gap up opening के साथ एक उपर के side moment किया था पर कई ना कई जो हमने discuss किया था कि जो एक week छोड़ा था bank nifty ने वो एक resistance की तरह काम करेगा यहाँ पर multiple times test किया यहाँ पर जो almost last last के one hour के trading session में इसका breakout भी दिया था पर यह fail होके फिर से एक नीचे के side bank nifty आया है और जो closing देखेंगे तो 46,500 का एक support लिया है अगर हम bank nifty का हुआ है देखते है तो 46,500 पर call rating ज्यादा है पर major call rating है यह एक resistance level की तरह काम करेगा बीच के अगर strikes देखते है तो दोनों side में put rating और call rating अच्छे है अगर हम chart पर वह पस आते है तो फिर से जो एक range है 46,700 के पास एक volatile range होगा और नीचे के side जो एक swing दिया या नीचे के जो final closing का low है 46,500 के पास यह पूरा range एक 200-300 point का यह एक range volatile range होगा bank nifty के लिए अगर same bank nifty flat cool के उपर के side move करता है along with nifty तो उपर के side breakout देके 47,000 level का resistance test कर सकता है अगर नीचे के side breakdown देता है तो there is a immediate support at 46,300 और 46,200 तो यह level से एक support की तरह काम करेगा एक major support level की तरह काम करेगा अगर bank nifty में direct gap up opening आएगा तो फिरसे यह resistance zone और यह जो आज का intraday high zone है यह फिरसे एक volatile range होगा bank nifty के लिए until and unless यह 46,900 यह 47,000 के उपर जाके sustain करता है bank nifty तो एक momentum plan कर सकता है अगर नीचे के side gap down खुलता है bank nifty में जहापे directly इस level के नीचे right 46,300 के नीचे खुलता है तो एक bearish scenario आ सकता है जहापे यहाँ पे जो भी trend में part लिया होगा इनके assets hit होंगे तो एक sharp fall नीचे के side देखने को मिल सकता है और directly 45,700 के पास या 46,000 के पास जो एक OI support है इस level तक आ सकता है तो यह होगा मारा analysis कल के लिए थैंक यू